आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लास नाइन्थ Social Science के very very important MCQ questions कराने वाला हूं, जो आपके आज के एग्जाम में डायरेक्ट पूछा जाएगा। तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहिए। और इससे पहले मैंने आप लोगों को Social Science का तीन या फिर चार वीडियो दे दिया है, अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा सबसे पहले आप लोग उस वीडियो को देखिए। देखिए, मैंने आप लोगों को उसमें एक वीडियो में केवल और केवल अर्थशास्त्र पढ़ाया है, खाली अर्थशास्त्र का क्वेश्चन है। एक वीडियो में मैंने आप लोगों को नागरिक शास्त्र का क्वेश्चन बताया, जितना भी आपका नागरिक शास्त्र का क्वेश्चन है। एक वीडियो में मैंने आप लोगों को भूगोल का क्वेश्चन पढ़ा दिया है, जितना भी आप लोगों का भूगोल का क्वेश्चन है। और एक वीडियो में मैंने आप लोगों को अस्सी बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन कराया था। और यहाँ पर आज की इस वीडियो में आप लोगों को यहाँ पर इतिहास का very very important MCQ questions कराने वाला हूँ। आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं, एक एक करके हर एक क्वेश्चंस को देख लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्या देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एक क्या है कि टाइद का अर्थ होता है, तो टाइद का जो अर्थ होता है धार्मिक कर, ठीक है, धार्मिक जो टैक्स लगता था उसी को टाइद बोला जाता है। तो एक का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर क्या है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर क्या है कि फ्रांसीसी क्रांति कब शुरू हुई थी। तो जो हमारा फ्रांसीसी क्रांति है ये हमारा चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी में शुरू हुआ था, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पर तीन देख लेते हैं, क्या है कि चर्च के विशेष कार्यों को करने के लिए व्यक्तियों के समूह को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो पादरी वर्ग कहा जाता है। तीन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर क्या दिया गया है। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर चार कि सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में फ्रांस की राजगद्दी पर कौन आसीन हुआ। तो कौन बैठा था? तो लुई सोलहवां बैठा था। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच यहाँ पर क्या देख सकते हैं कि लिब्रे क्या है। तो जो लिब्रे है ये फ्रांस की मुद्रा है, ठीक है। पांच का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर छह देख लेते हैं कि क्वेश्चन नंबर छह क्या है कि सीधे राज्य को अदा किए जाने वाले कर को कहते हैं। तो जो डायरेक्ट राज्य को दिया जाता है जो टैक्स, उसको क्या बोला जाता है? तो उसको बोला जाता है टाइल, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर छह का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सात यहाँ पर क्या दिया है देख लीजिए कि फ्रांसीसी क्रांति किस शहर में शुरुआत हुई थी, ठीक है। देखिए फ्रांस क्रांति, जो फ्रांसीसी जो क्रांति हुई थी वह फ्रांस की राजधानी पेरिस से शुरू हुआ था। तो सात का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, पेरिस इसका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ क्या देख लीजिए कि नेपोलियन बोनापार्ट कौन था। तो ये हमारा फ्रांस का सम्राट था। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है कि आतंक का राज किसने स्थापित किया। तो इसका हो जाएगा सही उत्तर रोबेस्पियर ने। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर दस क्या है देख लीजिए, क्या है कि ओलंप दे गुज कौन थी। तो यह एक क्रांतिकारी महिला थी। दस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि मार्सिले क्या है। तो जो मार्सिले है ये फ्रांस का राष्ट्रीय गीत है। ग्यारह का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा।
आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बारह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पर क्या दिया है देख लीजिए कि टाउन हॉल के सामने कितने लोग इकट्ठे हुए थे जिन्होंने जल सेना के गठन करने का निर्णय लिया था। तो कुल मिलाकर सात हजार लोग, ठीक है। तो बारह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, सात हजार यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है कि मेनर क्या था? तो मेनर क्या है देख लीजिए, यहाँ पर ऑप्शंस दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। तो मेनर को ही बोला जाता है एस्टेट, ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर ये कितना था, क्वेश्चन नंबर ये तेरह था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या देख लीजिए कि फ्रांसीसी कॉलोनियों में दासता कब समाप्त हो गई? तो अठारह सौ अड़तालीस में। चौदह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है देख लीजिए, मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि फ्रांस की राजधानी कौन है। तो फ्रांस का राजधानी हमारा पेरिस, और पेरिस से ही हमारा जो फ्रांस का जो क्रांति है ये इसका शुरुआत हुआ था। तो पंद्रह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, पेरिस इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या है कि देख लीजिए सत्रह सौ नवासी ईस्वी में फ्रांस में क्रांति किसके शासनकाल में हुई? किसके शासनकाल में हुआ था? तो लुई सोलहवां, ठीक है, लुई सोलहवां के शासनकाल में ही हुआ था। सोलह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह यहाँ पर क्या कह रहा है देख सकते हैं कि फ्रांस में द्वितीय स्टेट के अमीर वर्ग को क्या कहा जाता है? तो इसको बोला जाता है कुलीन वर्ग, ठीक है। सत्रह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, कुलीन वर्ग इसका बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह क्या कि लुई सोलहवें के कर बढ़ाने के क्या कारण थे? इसका जो कर बढ़ाने का जो कारण था क्या था? बार बार युद्ध की मार, मतलब बार बार लड़ाई हो रहा था, इसी के चलते इन्होंने कर को यानी कि टैक्स को बढ़ा दिया था। अठारह का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस हम यहाँ पर क्या दिया देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस कि मैं ही राजा हूँ और मेरे शब्द ही कानून है, यह कथन किस शासक का था? तो ये जो कथन है ये कथन था लुई चौदहवां का, ठीक है। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर होगा। उन्नीस का क्या होगा? ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। देखिए आप लोग गूगल करके देख सकते हैं, देखिए कहीं कहीं जगह पर लुई सोलहवां भी लिखा हुआ है, लेकिन अधिकतर जगह पे जो है लुई चौदहवां है, ठीक है। लेकिन इसको आप लोग थोड़ा सा एक बार इस क्वेश्चन को आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। उन्नीस नंबर वाला जो क्वेश्चन है इसको आप लोग एक बार चेक कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, लेकिन यहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग ये जो क्वेश्चन नंबर उन्नीस है ना, इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक ही होगा, लुई चौदहवां ही इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर बीस क्या देख लीजिए कि टैले क्या था? तो टैले जो है ये एक प्रकार का भूमि कर था। बीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है कि नेपोलियन बोनापार्ट के पिता का नाम क्या था? तो इनके पिता का नाम था कार्लो बोनापार्ट, ठीक है। इक्कीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या देख लीजिए कि नेपोलियन का कोड के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है कानून संग्रह, ठीक है, कानून संग्रह हो जाएगा। तो बाईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए क्या है कि क्रांति के समय तक फ्रांस में कितनी आबादी किसान थी, ठीक है। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर हो जाएगा नब्बे प्रतिशत। तेईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर चौबीस यहाँ पर क्या देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि यहाँ पर है कि टू ट्रियटाइजेज ऑफ गवर्नमेंट के लेखक कौन है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, जॉन लॉक इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर मैंने साफ साफ लिख दिया है, चौबीस का जो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर क्या है, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या है कि बास्तिल पर कब हमला किया गया, तो ये भी आपका सत्रह सौ नवासी में ही हुआ था। पच्चीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस जो है क्या है कि फ्रांस में किसानों का विद्रोह कब हुआ था, तो फ्रांस में जो किसानों का विद्रोह हुआ था सत्रह सौ नवासी में ही हुआ था। छब्बीस का ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस क्या है कि राजेट दी लाइल ने किस चर्चित गीत की रचना की, तो मार्सिले हो जाएगा। ठीक है, सत्ताईस का सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस देख सकते हैं क्या है कि फ्रांस की सबसे प्रसिद्ध महिला क्रांतिकारी कौन थी जिसे फांसी पर लटका दिया गया था, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा, ओलम्दे गुंज। ठीक है, अट्ठाईस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या देख लीजिए कि लेनिन कौन था, तो जो लेनिन था वह कौन था, तो वह बोल्शेविक पार्टी का नेता था। उनतीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी यहाँ पर क्या देख सकते हैं कि कुलक से क्या समझते हैं, तो कुलक माने होता है किसान की अच्छी हालत। तो तीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा, किसान की अच्छी हालत। आप लोग देख लीजिए यहाँ पर उत्तर में ऑप्शन नंबर टू ही लिखा हुआ है, देख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या है कि उन्नीस सौ सत्रह में क्या है जारशाही के पतन की घटना को क्या कहते हैं, तो इसको बोला जाता है अक्टूबर क्रांति। क्या बोला जाता है, अक्टूबर की क्रांति। इकतीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर बत्तीस क्या देख लीजिए कि जार किस देश का शासक था, तो ये रूस का शासक था। बत्तीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस क्या देख लीजिए कि सामाजिक उपबंध नामक पुस्तक की रचना किसने की, तो रूसो ने क्या है। तैंतीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस क्या देख लीजिए कि रूस में कोलखोज क्या था, तो जो कोलखोज था वह सामूहिक खेती था। ठीक है, चौंतीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस यहाँ पर देख सकते हैं क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देख लीजिए क्या है कि उन्नीस सौ उनतीस में किसने रूस में सामूहिकीकरण कार्यक्रम शुरू किया, किसने शुरू किया था, तो इसका सही हो जाएगा स्टालिन। ठीक है, ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर छत्तीस देख लेते हैं क्या है कि रूसी शासक जार क्या है निकोलस द्वितीय ने कब त्यागपत्र दिया, तो देख लीजिए इसका जो सही उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा यहाँ पर, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू यानी कि दो मार्च उन्नीस सौ सत्रह को दिया था। क्वेश्चन नंबर सैंतीस क्या देख लीजिए क्या है कि लुई ब्लांक कौन था, तो जो लुई ब्लांक था वो एक राष्ट्रवादी था। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या देख लीजिए कि किसके नेतृत्व में मजदूरों का जुलूस विंटर पैलेस पहुंचा, इसका सही उत्तर हो जाएगा पादरी गैपन। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या देख लीजिए कि सेंट पीटर्सबर्ग का नया नाम क्या पड़ा, तो इसका जो नया नाम पड़ा है क्या है, पेत्रोग्राद। ठीक है, उनचालीस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चालीस देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर चालीस क्या है कि रूसी बोल्शेविक पार्टी का नेता था? क्या हो जाएगा? लेनिन इसका सही उत्तर होगा। ठीक है, चालीस का क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इकचालीस बढ़ते हैं, इकचालीस की ओर। देख लीजिए क्वेश्चन नंबर इकचालीस क्या है कि अक्टूबर क्रांति प्रारंभ होने के समय रूस का प्रधानमंत्री था, कौन था? तो करन्स्की इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू क्या है देख लीजिए यहाँ पर क्या है कि लेनिन के बाद रूसी कम्युनिस्ट पार्टी का नेतृत्व किसने किया? पहले तो लेनिन कर रहा था, फिर उसके बाद किसने किया है आपको बताना है। तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा क्या हो जाएगा? स्टालिन हो जाएगा। स्टालिन भी आप लोग बोल सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन तैंतालीस देख लीजिए क्या कि सोवियत संघ का विघटन कब हुआ? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था। और देखिए यहाँ पर आगे आपको पढ़ने को मिलेगा जब आप लोग ट्वेल्थ में जाएंगे तब, अभी नहीं, ठीक है। तो ये जो शीत युद्ध का दौर है वो आपको पढ़ने को मिलेगा, खैर उसको छोड़िए अभी। तो तैंतालीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस क्या देख लीजिए कि साम्यवादी विचार के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, क्या हो जाएगा यहाँ पर? कार्ल मार्क्स इसका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट उत्तर होगा। देखिए ये सब जो क्वेश्चंस होता है ना ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाता है कि ऑप्शन में क्या क्या है, उसी के आधार पर हम लोग आंसर को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस क्या है कि ड्यूमा किस देश की, यहाँ देख लीजिए क्या है कि ड्यूमा किस देश की संसद का नाम था, जिसका सही उत्तर हो जाएगा रूस। रूस का जो संसद था उसका क्या नाम था? ड्यूमा। ठीक है, आगे बढ़िए क्वेश्चन नंबर छियालीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर छियालीस क्या है कि कई खेतों को मिलाकर की जाने वाली सामूहिक खेती को कहते हैं। जब बहुत सारे खेतों को मिलाकर आता है तो इसको बोला जाता है कम्यून। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस देख सकते हैं क्या है कि रविंद्रनाथ टैगोर किस वर्ष रूस की यात्रा पर गए थे? किस वर्ष गया था? उन्नीस सौ तीस में गया था। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं, आगे देख लीजिए यहाँ पर क्या है, क्वेश्चन नंबर 47 है। क्वेश्चन नंबर 47 क्या है कि समाजवाद शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? तो ये क्या था आपका रॉबर्ट ओवेन ने। ठीक है, सैंतालीस का सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस क्या है कि कार्ल मार्क्स कहाँ का निवासी था? तो ये हमारा जर्मनी का निवासी था। अड़तालीस का सही उत्तर ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन क्या है कि दास कैपिटल नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, यानी कि कार्ल मार्क्स इसके लेखक थे। क्वेश्चन नंबर पचास की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पचास देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर पचास हमारे पास क्या है? क्वेश्चन नंबर पचास है कि दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा कार्ल मार्क्स। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को कंप्लीट पचास very very important MCQ questions कराया। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।